दोस्तों, आप में से बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने Digraj Sir के साथ अपना कोर्स किया है। अगर किया है तो huge round of applause for Digraj Sir. So sir, मैं ये चीज जानना चाहता हूं, आपने लाखों बच्चों को बोर्ड के अंदर उनको बहुत अच्छे मार्क्स दिलाए, उनकी मजबूत नींव, उनकी मजबूत नींव के लिए आप बहुत ज्यादा जिम्मेदार रहे हैं। तो सर क्या राज है, इस सीक्रेट को आज आपको अनरावल करना पड़ेगा।
ठीक है sir, thank you for giving me this opportunity. To teach is to touch a life forever. I believe to teach is to touch a life forever. Going with the trend, जहां पे टीचर ऐसा बनो कि सारे टीचर्स चार अलग-अलग सब्जेक्ट पढ़ा रहे हो और आपके अपने सब्जेक्ट में चार बुक हो। समझने वाले समझ गए। ये जो शुरुआत हुई थी, ये शुरुआत कहीं ऐसे हुई थी कि क्लास नाइन्थ और टेंथ में एसएसटी को जहां ऐसा समझा जाता था कि एक सब्जेक्ट है जिसके शायद चार क्वेश्चन आंसर होते हैं, उन्हें याद कर लिया जाए काम हो जाएगा।
बिल्कुल सर।
वहां पे एक प्रयास किया कि क्यों ना सब्जेक्ट को जी के देखा जाए। क्या आप लोगों ने सब्जेक्ट को जिया है?
ओ
जोर से बोलो, जिया है?
क्या है?
तो बस इसी भाव के साथ शुरू किया था। बहुत सारे टीचर्स आए, उन्होंने बहुत अच्छी बातें बताई। अभी भी बहुत सारे टीचर्स आएंगे और वो आपको एक पूरा रास्ता क्लियर करके देंगे कि आपने जो लक्ष्य लिया है उस लक्ष्य पे कैसे चलना है। मेरा कंसेप्ट सीधा सा है, सिर्फ दो तीन चीजें बताऊंगा। किताबी ज्ञान आपको पूरी दुनिया में मिल सकता है। मेरा भाव ये रहेगा कि शायद टेंथ के बाद आप नीट की तैयारी कर रहे हैं, जेईई की तैयारी कर रहे हैं, and you have the best team, you have the best team. आप उनके साथ में तैयारी करेंगे। मेरा भाव सिर्फ एक है, जहां पे आपको तीन चीजें बताने वाला हूं। सबसे पहले आप जो भी कर रहे हो, find the purpose in that, be purposeful. Life का सिर्फ एक मोटिव लेके चलना, बी पर्पसफुल। जब आपके पास में पर्पस होगा ना, तो ये मायने नहीं रखता आपके पास क्या रिसोर्सेस हैं, ये मायने नहीं रखता कि आप किस स्थिति में हैं। कमियां सबके पास होगी। मैं हमेशा से कहता आया हूं कि ऐसा कौन है जिसमें कमी नहीं, आसमां के पास भी जमी नहीं।
ओ
तुम अपने संसाधनों के अभाव को अपनी कमी मत बनने देना, लग जाना। जब कुछ समझना आए तो एक चीज ध्यान रखना, जब आप अंधेरे में चलना शुरू करते हो तो आपको पूरा रास्ता नहीं दिख रहा होता है, आपको सिर्फ दो कदम चलना होता है। अगर आपके पास में एक आत्मविश्वास की टॉर्च भी है ना, तो वो आपको आगे के दो, दो कदम दिखाएगी, और जब आप दो कदम चलोगे तो उसके आगे के दो कदम दिखेंगे। उस अंधेरे में पार करने के लिए पूरा उजाला नहीं चाहिए, आत्मविश्वास की एक छोटी टॉर्च भी काम कर जाएगी। पर्पसफुल होना है, चलते रहना है। तीसरी चीज और सबसे महत्वपूर्ण चीज, जब आप इस रास्ते पे चलोगे सक्सेस भी मिलेगी, फेलियर्स भी मिलेंगी। Success is something which is claimed by everyone. Success have many fathers but failure is orphan.
अगर फेल हो जाओगे तो कोई क्लेम नहीं करेगा। तब आपको एक चीज बता रहा हूं, तब वहां पे सिर्फ इस चीज का एहसास रखना कि आप अगर फेल हुए हैं, आप अगर अपनी सक्सेस तक नहीं पहुंच पाए हैं, तो वहां से खड़े होने की हिम्मत रखना। गिर जाना गलत नहीं है, गिर के खड़े ना हो पाना गलत है। आई बिलीव आज तक मैंने आपको जो भी पढ़ाया उससे आप एक ये मंत्र तो लेके चले होंगे। I believe in stories, short stories. एक छोटी सी कहानी आप सभी के साथ। आपने कभी सोचा है कि जो भी हो रहा है उस पर हम डाउट करते हैं, सही हो रहा है या गलत हो रहा है? तब आपको एक चीज का ध्यान रखना होगा कि आपको हर चीज का पर्पस समझना होगा। जब आप पर्पसफुल हैं तो आप पर्पस ढूंढेंगे। एक कहानी है, आपने कद्दू की बेला देखी है? पतली सी कद्दू की बेला होती है, उसमें इतना बड़ा कद्दू लगा रहता है। हमें समझ नहीं आता है कि वो क्यों लगा है। वैसे ही एक व्यक्ति था जो ये कह रहा था कि मुझे पर्पस समझ नहीं आ रहा कि इस कद्दू की बेला में कद्दू क्यों लगा है। थोड़ा दूर जाने पे वो कहता है कि देखो पर्पस फिर समझ नहीं आ रहा है कि एक बड़ा सा अखरोट का पेड़ है, उसमें छोटा सा अखरोट लगा है, इतना मजबूत पेड़ और छोटा सा अखरोट। अब इस, इतना उसने कहा ही था कि आगे चलने पर उसके सिर पर अखरोट गिर जाता है। तब किसी दूसरे आदमी ने उससे कहा कि पर्पस में विश्वास रखो, अगर यही अखरोट के पेड़ में कद्दू लगा होता तो शायद तुम बोलने के लिए नहीं खड़े रहते हैं। यहां पे आपको इस चीज को एहसास करना होगा क्या कि जो हो रहा है, जैसा हो रहा है, हर चीज का एक पर्पस है, आपका लक्ष्य, और आपके लक्ष्य पे आप पर्पसफुली काम करते रहो। लास्ट में सिर्फ इतना कहना चाहूंगा मैं आप लोगों से कि तू हंस, तू मुस्कुरा, मुस्कुरा दो, तू हंस, तू मुस्कुरा, तू रोना कम कर दे, जिंदा है तू, जिंदगी की नाक में दम कर दे।